जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप? मैं कमलेश आपके अपने चैनल KK Furniture में आपका स्वागत करते हैं। आज हम लोग दोस्तों फलस डोर के ऊपर एक्रेलिक शीट पेस्ट करेंगे। तो दोस्तों इसको कटिंग किस तरह से करना चाहिए, इसको किस किस फेविकोल से चिपकाना चाहिए और कैसे पेस्ट करें, इसमें बबल्स ना आए, लहर ना आए, एकदम अच्छे तरीके से चिपक जाए, तो सब कुछ इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट बस एक ही करूँगा, वीडियो कंप्लीट लास्ट तक ध्यान से देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं एक्रेलिक पेस्टिंग और कटिंग से लेके सारे सारे जो मतलब काम होता है एक्रेलिक से वो पूरा इस वीडियो में दिखाया हुआ हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट बस एक ही है, वीडियो पूरा लास्ट तक देखिए, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों फलस डोर जो हमारा है उसके ऊपर गलेंडर पेपर से एक बार घिस देंगे। इसमें आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जब इसको घिसाई करते हैं गलेंडर पेपर से तो आपको ज़ोर ज़ोर से मतलब दबा दबा के नहीं घिसना है, हल्के हाथ से घिस देना है, नहीं तो अगर ज़ोर से मतलब घिसेंगे तो जहाँ ग्राइंडर का पेपर जहाँ ज़्यादा लगेगा तो गड्ढा हो जाएगा। तो जब एक्रेलिक शीट आप पेस्ट कर देंगे तो बाद में जब देखेंगे तो उसमें लहर दिखेगा, मतलब बराबर नहीं दिखेगा। तो उसके लिए आपको इस हिसाब से घसाई करना है। यहाँ पे देखिए पूरा सीट घसाई हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसका मेजरमेंट निकालेंगे। तो जैसे जैसे कि दोस्तों क्या होता है, जो अपना फ्लश डोर है वो उसका साइज़ एकदम एक जगह एक बराबर तो नहीं रहता है, कम कहीं ज़्यादा रहता है। तो उसके हिसाब से आपको मेजरमेंट जो है वो दो तीन जगह कर लेना है, ताकि जो अपना पीस है वो छोटा नहीं होने पाए। यहाँ पे देखेंगे ये हमारा एक्रेलिक शीट है। ये दोस्तों 1.5 mm का सीट है, जो एक्रेलिक शीट का जो थिकनेस है 1.5 mm का है। और यहाँ पे देखेंगे फुल सीट हमारा एक्रेलिक है, इसको हम कटिंग करेंगे। तो कटिंग करने के लिए जो हमने साइज़ निकाला है उसके हिसाब से यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे, जो कटर मशीन से हम, क्योंकि इसको इसका जो कटिंग है दोस्तों वो कटर मशीन से करेंगे, तो कटर मशीन के हिसाब से यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे, उसके बाद कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे दोनों तरफ का मार्किंग हमारा दोस्तों कंप्लीट हो चुका है। अब हम दिखाते हैं आपको, देखेंगे हमारे कटर मशीन में एक नया ब्लेड हमने लगाया हुआ है और जो उसका मतलब जो थोड़ा जो ब्लेड है थोड़ा सा बाहर रखे हैं कटिंग होने सर का। इसमें जैसे आप नया ब्लेड ला के कटिंग करते हैं तो क्या होता है, जो एजेस होता है, जो धार होता है, एकदम फिनिशिंग करता है। और अगर आप चाहें तो पुराना ब्लेड भी लगा के काट सकते हैं, लेकिन उससे होता क्या है, जो अपना धार है उतना फिनिशिंग नहीं आता है। और एक चीज़ और बताना चाहेंगे इसमें, जो अपना जब कटर मशीन चलाते हैं तो धीरे धीरे चले। यहाँ पे मैं वीडियो फास्ट किया हूँ तो आपको मशीन को धीरे धीरे चलाना है, फास्ट नहीं चलाना है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जो कटिंग है एकदम फिनिशिंग अच्छी तरीके से हुआ है, मतलब चीपिंग नहीं आया है। तो इसी बात का ध्यान देके आपको कटिंग करना है। तो जब इस तरह से कटिंग करेंगे तो एकदम फिनिशिंग आ जाएगा। अब हम दोस्तों क्या करेंगे, जो हमने कटिंग करके सीट को कट किया है उसको फलस डोर के ऊपर रख देंगे। रख के जो चौड़ाई है उसको मिला लेंगे और एक तरफ यहाँ पे देखेंगे बढ़ा देंगे और दूसरे तरफ इसको रख के मार्किंग कर देंगे। कभी कभी क्या होता है दोस्तों, जो अपना ये फलस डोर होता है राइट एंगल में नहीं होता है, तो अगर पीस मेजरमेंट में काट देते हैं तो छोटा हो जाता है, क्रॉस अगर रहता है तो छोटा हो जाता है। उसके लिए हम फलस डोर पे ही रख के इसको मार्किंग लगा के कट कर देंगे ताकि ये पीस छोटा नहीं होने पाए, क्योंकि दोस्तों ये पीस महंगा मिलता है तो उसके हिसाब से सावधानी से काम करेंगे तो मटेरियल वेस्ट नहीं होगा। क्योंकि मटेरियल वेस्ट होने के बाद कितना सरफोड़ी होता है आपको मालूम ही है। तो यहाँ पे हम कटर मशीन के गेज के हिसाब से मार्किंग कर देंगे, उसके बाद इसको भी हम कट कर देंगे। इसको भी दोस्तों उसी तरह से कट करना है जैसे मैंने पहले बताया आपको कि मशीन को आपको आराम आराम से चलाना है, जो मतलब तेज़ी से चलाएंगे तो चिपिंग आएगा, अगर ब्लेड नया भी रहे, रहेगा तो भी आपको चिपिंग आ जाएगा। तो इसके लिए आप मशीन को आराम से चलाइए और आराम से इत्मीनान से इसको कट कीजिए, एकदम फिनिशिंग कट होगा, कहीं पे भी चिपिंग नहीं आएगा। तो यहाँ पे दोस्तों देखेंगे ये भी पीस हमारा लगभग कटिंग हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे इसको चिपकाने के लिए ये फेविकोल है, आप चाहे तो वीडियो पुश करके देख सकते हैं इसके ऊपर क्या क्या चिपका सकते हैं, इससे वो पूरा लिखा हुआ है। आप चाहे तो वीडियो को पुश कर लीजिए और आराम से पढ़ लीजिए। और मैं इसके ऊपर दोस्तों क्या करूँगा, एक जब जो हमारा सीट है उसको भी उल्टा करके रख दिया है, एकदम इसको साफ़ कर देना है, जैसे झाड़ू उड़ू लगा के पूरा साफ़ कर दीजिए, कचरा बिल्कुल भी नहीं रहना पाए रहने पाए। और जो दरवाज़ा उसको भी साफ़ करके फेविकोल गिराइए, कचरा नहीं रहना चाहिए। अगर थोड़ा भी कचरा रहेगा दोस्तों तो जब पेस्ट करेंगे शायद उस टाइम ना मालूम चले, लेकिन जब बाद में जब सूख जाएगा तो हंड्रेड परसेंट मालूम चलेगा, उसको आप छुपा नहीं पाएंगे, कुछ भी कर लीजिए। इसके लिए आपको साफ़ सफाई बेहद ज़रूरी है। और यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि जो हमारा फलस डोर है, जो दरवाज़ा है उसके ऊपर भी हम फेविकोल लगा रहे हैं, और जो हमारा सीट है, जो एक्रेलिक शीट है, उसके ऊपर भी फेविकोल एक ही साथ लगा रहे हैं। ये जानते हैं क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि ये जो इसका फेविकोल होता है वो एकदम पतला होता है, मतलब जो फेविकोल फेविकोल एस एच होता है उससे अगर इसको कंपेयर करें तो ये बहुत पतला होता है। तो ये होता क्या है, जब हम इसको लगा देते हैं प्लाई के ऊपर और चाहे एक्रेलिक शीट के ऊपर तो ये जल्दी जल्दी सूखता है। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, जब ये सूख जाता है तो पकड़ता नहीं। जैसे फेविकोल क्या होता है, थोड़ा सुखा के हम इसको चिपकाते हैं तो बहुत ही मस्त पकड़ता है, जल्दी बबल्स नहीं आते हैं। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, अगर इसको अगर थोड़ा ज़्यादा सूख जाए सूख जाएगा तो ये पकड़ता नहीं, समझिए बहुत झंझट करता है। इसके लिए आप कोशिश कीजिए, जैसे बड़ा पीस अगर लगाना है तो दोनों में एक ही साथ फेविकोल लगाइए और लगाने के बाद एक ही साथ पेस्ट कीजिए, ताकि इसका जो मतलब जो नरमपन है वो रह रह जाए, मतलब सूखने ना पाए। वो ध्यान दे के दोनों में काम कीजिए ताकि बबल्स ना आए। तो यहाँ पे देखेंगे दोनों हम इसको दोनों में एक ही साथ लगा देंगे। और इसको फेविकोल लगाने के लिए लगाने के लिए आपको जो लेमिनेट होता है उसका कंघी बनाना ज़रूरी होता है। यहाँ पे देखेंगे, अगर ध्यान से देखेंगे तो हमने लेमिनेट का कंघी बनाया हुआ है। इसमें जब कंघी बना होता है तो रेसा रेसा बनता है ना, तो उसमें मटेरियल थोड़ा बचता है, नहीं तो अगर सीधा रहता है तो पूरा खींचते हैं तो पूरा मतलब मटेरियल उसके साथ में चला जाता है, तो जब चला जाएगा उतना अच्छा पेस्टिंग नहीं हो पाएगा। तो उसीलिए बोलते हैं आपको कंघी ज़रूर बनाइए। दोस्तों मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, जो हमारा जो मतलब टाइम है वो थोड़ा ठंडी का मौसम है। जैसे हम ये वीडियो अगर सितंबर के महीने में बना रहा हूँ, जैसे अगर जैसे गर्मी रहता है, जिसे कहने का मतलब अप्रैल मई का गर्मी रहता है, उसमें बहुत जल्दी जल्दी सूखता है। इस ये महीने में तो थोड़ा ठंडा रहता है, बरसात का मौसम रहता है, थोड़ा कम सूखता है। और वो महीने में अगर अप्रैल मई में रहता है तो गर्मी ज़्यादा रहता है तो जल्दी जल्दी सूखता है। तो इसीलिए दोनों में लगाइए एक ही साथ ताकि सूखने ना पाए। तो उस बात का ध्यान दे कि आप काम कीजिए ताकि काम ख़राब ना हो। तो यहाँ पे देखेंगे तो सीट के ऊपर पूरा फेविकोल लग चुका है और जो एक्स्ट्रा फेविकोल बच रहा है उसको निकाल के वापस डब्बे में रख देंगे और रखने के बाद इसको पेस्ट कर देंगे।
यहाँ पे देखेंगे फेविकोल अच्छी तरीके से पूरा लग गया है। दोस्तों इसी बात पे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं कारपेंटर से रिलेटेड सभी वीडियो यहाँ पे बनाता रहता हूँ। और यहाँ पे ऊपर की तरफ अगर आप ध्यान से देखेंगे तो थोड़ा थोड़ा फेविकोल सूख गया, तो हम इसको एक बार मिला देते हैं। और यहाँ पे देखेंगे दोनों जो दरवाज़ा है उसके ऊपर भी और जो एक्रेलिक शीट है उसके ऊपर भी, दोनों के ऊपर फेविकोल एकदम सूख गया। अब हम आपको बताते हैं इसको पेस्ट करने का असली तरीका। तो इसको आपको जैसे लेमिनेट आप पेस्ट करते हैं, एक तरफ रख देते हैं और रखने के बाद घिसते हुए दोनों दूसरे तरफ जाते हैं, सेम उसी तरह से रखना है। लेकिन इसमें आपको एक चीज़ ध्यान देना ये है, जैसे मान लीजिए हम क्या करते हैं, लेमिनेट को एक तरफ रख देते हैं और रख के क्या करते हैं उसके ऊपर चढ़ जाते हैं, चढ़ के घिसना शुरू कर देते हैं, ऐसे दबा दबा के घिसते हैं तो वो तो घिस घिस जाता है। लेकिन इसमें क्या होता है, जब हम आप उसके ऊपर चढ़ जाएंगे और चढ़ के ऊपर घिसेंगे तो ये इधर उधर फिसलता है, इधर उधर फिसलेगा। जो जैसे मान लीजिए सही जगह पे रखे रहेंगे तो क्या होगा, इधर उधर फिसलेगा तो आप परेशान होंगे। तो इसके लिए आप कोशिश कीजिए इसके ऊपर ज़्यादा मत चढ़िए, थोड़ा बहुत हाथ लगा के इसको घिसिए ताकि ये घिसाई भी हो जाए और इधर उधर फिसले भी नहीं। और एक चीज़ और ध्यान देना है, इसको आप जैसे जैसे लेमिनेट को क्या होता है, हम डायरेक्ट प्लाईवुड से ही घिस देते हैं, तो वो गलती आपको नहीं करना है, नहीं तो इसमें स्क्रैच आ जाएगा। वो गलती बिल्कुल नहीं करना है आपको। अगर कपड़ा भी लेना, जैसे कपड़े से भी घिसते हैं तो कपड़ा साफ रहना चाहिए, जैसे कुछ कचरा वचरा नहीं रहना चाहिए, नहीं तो कचरा रहेगा तो भी स्क्रैच आ जाएगा। वैसे तो इसके ऊपर पॉलीथीन लगा हुआ आता है, लेकिन फिर भी समझिए सावधानी सबसे बड़ी होशियारी होती है। तो यहाँ पे हम देखेंगे, यहाँ पे एक कपड़ा हमने लिया वो इसको साफ करके इसी इसी से पूरा घिस देते हैं ताकि बबल्स ना आए। अब इसके बाद दोस्तों इसको हाइट पे रख के इसमें टेप लगाएंगे। दोस्तों मैं टेप जब लगा रहा था इसमें हमको एक प्रॉब्लम सामने आया। वो प्रॉब्लम क्या सामने आया वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों हम टेप को लगा रहे थे तो क्या हो रहा था, जो हमारा लेमिनेट है वो थोड़ा थोड़ा फूल रहा था। अभी आगे आप देखेंगे तो मैं आपको आगे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, आपको यहाँ पे देखिए ये हमारा जो लेमिनेट है ये फूल रहा था, ये उठ रहा था। तो मान लीजिए अगर ये अभी इसी तरह छोड़ देंगे, अगर सोचेंगे चलो चिपक जाएगा, तो बाद में समझो बाद में इसका सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, फिर हम समझो आप जो भी काम करेगा उसका दिमाग ख़राब होगा। तो इसके लिए इसको अगर ऐसा आपको लगता है कि फूल रहा है तो उसका सॉल्यूशन पहले ही कर लीजिए, बाद में क्यों, बाद में पता नहीं क्या होगा। इसीलिए देखिए यहाँ पे हमने जो एब्रो टेप था उसको निकाल दिए हैं और निकाल के इसको एक बार उठा देते हैं, उठा के वापस इसको घिसते हैं ताकि बीच में अगर कहीं एयर समझो है वो निकल जाए। क्योंकि भाई साहब अगर अभी नहीं एयर निकला तो बाद में क्या निकलेगा, बाद में वो सताएगा। जैसे मान लीजिए लेमिनेट होता है तो अगर हम क्या करते हैं, मजबूरी अगर आ भी जाता है, समझो पॉइंटेड लेमिनेट है, अंदर का अंदर वाला एरिया है, तो कभी कभी क्या होता है खीले भी लगा देते हैं उन्नीस नंबर तो वो निकल जाता है। लेकिन इसमें तो मान लीजिए खीले लगा नहीं पाएंगे, इसमें तो आपको मजबूरी है समझिए, या तो या तो लेमिनेट चेंज कीजिए, नहीं तो उसका कोई सोल्यूशन नहीं, जल्दी चिपकता तो है ही नहीं, वो कितना भी गर्म करके घिसे समझो उतना अच्छा तो चिपकता नहीं है। तो यहाँ पे देखेंगे हमने जो एयर है उसको निकाल दिया है और ये देखेंगे अच्छी तरीके से ये चिपक गया है, मतलब एयर ख़त्म हो गया है। और इसको अच्छी तरीके से टेप लगा देते हैं। अब टेप लगाने का भी फार्मूला दोस्तों समझ लीजिए आप।
जैसे हम करते क्या है, टेप लगाते हैं तो जैसे लेमिनेट थोड़ा उठा रहता है तो हम जोर जोर से दबा दबा के यूँ दबा दबा के टेप लगाते हैं, तो आपको वो गलती नहीं करना है। आपको टेप कैसे लगाना, एकदम आराम से। जैसे कहने का मतलब मेरा ये है, जो लेमिनेट है, जैसे मान लीजिए आप लेमिनेट चिपकाते हो, चाहे ये, ये मतलब एक्रेलिक शीट चिपकाते हैं, तो एब्रो टेप आपको दबा दबा के नहीं, आपको ध्यान ये देना है कि जो हमारा लेमिनेट है चाहे एक्रेलिक शीट है वो प्लाई में चिपक जाए, उस हिसाब से आपको एब्रो टेप लगाना। अगर जोर से दबा के लगाएंगे तो क्या है, किनारे पे जब दबता है तो बीच में उठने लगता है। वो बात ध्यान दे के एब्रो टेप लगाइए, अच्छी तरीके से लगाइए और आपका काम एकदम परफेक्ट होगा। अब दोस्तों क्या करेंगे, इसको जो प्लाई हमने जिस पे कटिंग कर रहे थे उसी पे इसको रख देंगे। और रखने के बाद क्या करेंगे दोस्तों, इसके ऊपर देखेंगे यहाँ पे मतलब वजन से दबा देंगे, क्योंकि जैसे कहने का मतलब ये वहाँ पे थोड़ा उठ भी रहा था, बाद में अगर बाद में उठ जाएगा तो दिक्कत होगा। और एक तरफ इसमें लेमिनेट है और एक तरफ ये एक्रेलिक शीट है, तो हो सकता है दरवाज़ा बैंड भी हो जाए, इसीलिए देखेंगे आप बीच में हमने रेती का मतलब थैली भी रख दिया है, साइड में एक वजन मतलब लगा के रख दिया है, ताकि ये दरवाज़ा हमारा बैंड ना होने पाए, नहीं तो कंप्लेन आएगा तो अच्छा थोड़ी है। तो यहाँ पे देखेंगे इंचिस का खड्डा भी है और ये हम इसका हमने जो एब्रो टेप है वो निकाल दिया है। ये अच्छी तरीके से दोस्तों आप देखेंगे ध्यान से तो एकदम चिपक गया है। यहाँ पे देखिए एकदम बराबर चिपक गया और आपको शायद दिख रहा होगा कहीं भी बबल्स नहीं है, एकदम परफेक्ट तरीके से चिपका। ये सुबह के टाइम हमने निकाल दिया था तो परफेक्ट था।
अगर आपको kitchen ke andar acrylic sheet लगाना है तो आप ये सामने वीडियो देख रहा है, ये वीडियो देखिए, इसमें हमने दोस्तों जो चीज़ बताया एक्रेलिक शीट लगाने के लिए kitchen ke andar, अगर आपको एक्रेलिक शीट में खांचा भी मारना है तो आसानी से मार पाएंगे। दोस्तों हमारा ये वीडियो कैसा था कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।